हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मार्च 2021 की लव टैरो रीडिंग। सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं। और दूसरी बात, बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है, मैम हम कौन सा साइन फॉलो करें? तो जिस भी साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आए हैं या जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा कनेक्ट करते हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। और इसके बाद भी अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं और आपको नहीं समझ में आ रहा कि भाई आप किस साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें, तो आप सन साइन को फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपको नहीं पता कि आपका सन साइन क्या है तो आप गूगल में अपना date and month of birth लिखें और साथ में सन साइन लिखेंगे तो उसमें आ जाएगा कि आपका क्या सन साइन है। आप उसको फॉलो कर सकते हैं, उसके हिसाब से अपनी रीडिंग्स को देख सकते हैं। तो चलिए जी शुरू करते हैं मार्च 2021 की लव टैरो रीडिंग। तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि मार्च मंथ क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं स्पेशली आपकी लव लाइफ से रिलेटेड। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे और थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Sagittarius, और आपके लिए देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है टेन ऑफ सोर्ड्स। और टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड टैरो में किसी तरीके की एंडिंग और किसी तरीके की बिगनिंग की बात करता है। और मैंने हमेशा कहा है कि सोर्ड्स का कार्ड चाहे जितना भी पॉजिटिव हो, एक डिस्कम्फर्ट रहता है। और कुछ ऐसी ही एनर्जीज आप लोगों के लिए भी दिख रही हैं जहाँ पे देखिए किसी चीज़ को आप एंड करना चाह रहे हैं, एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, लेकिन आपके लिए इतना आसान नहीं हो रहा है। किसी तरीके की परेशानी या किसी तरीके का डिस्कम्फर्ट आप फेस कर रहे हैं। और देखिए ये एंडिंग, ये बिगनिंग सबके लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि कुछ मसले अगर इस Relationship में चल रहे हैं तो उसको एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है इस Relationship को एंड करके एक अपने लिए नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, Single रहना चाह रहे हैं, अपने ऊपर फोकस करना चाह रहे हैं। और कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज में एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं। देखिए हमारे पास यहाँ पे सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का भी कार्ड है और सिक्स ऑफ पेंटिकल्स बहुत ही क्लियरली एक गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज में बैलेंस लाने की बात करता है। तो देखिए Sagittarius, अगर पीछे आपने अपने Partner के लिए, इस Relationship के लिए बहुत ज़्यादा किया है, बहुत इनिशिएटिव्स लिए हैं, बहुत एक्शन लिए हैं, तो कहीं आप मार्च मंथ में पॉज करना चाहते हैं और आपको लगता है कि अब आप रिसीव करना चाहते हैं, अब आपके Partner को इस Relationship के लिए या फिर आपके लिए कुछ करना चाहिए, और अगर पीछे आपके Partner ने बहुत ज़्यादा इस Relationship के लिए किया है या फिर आपके लिए किया है, तो कहीं आप वापसी करना चाहते हैं, अपने Partner के लिए इस Relationship के लिए कुछ करना चाहते हैं, तो देखिए अगेन मैं कहूँगी कि एक बैलेंस लाना चाहते हैं। और देखिए सरफेस लेवल पे जो भी आपकी एनर्जीज़ रहें, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र कर सकता है, लेकिन डीपर लेवल पे बहुत ज़्यादा एक प्यार, बहुत ज़्यादा एक मोहब्बत अपने Partner के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। देखिए अगर आप इस Relationship को, या मैं कहूँगी कि कुछ Sagittarius अगर इस Relationship को एंड करना भी चाह रहे हैं तो भी डीपर लेवल पे उनके मन में अपने Partner के लिए प्यार नहीं ख़त्म हो रहा है। देखिए यहाँ पे रोजेज आर रेड का कार्ड ट्रू लव की बात करता है, वॉयलेट्स आर ब्लू लॉयल्टी की बात करता है, एरोज ऑफ लव क्यूपिड की बात करता है। तो देखिए क्यूपिड का कार्ड बहुत ही क्लियरली अगेन वही चीज़ बोलता है कि बहुत एक प्यार, मोहब्बत, फीलिंग्स, इमोशन आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि भाई आपकी इमोशंस, आपका लव हमेशा ही ट्रू, सच्चा और लॉयल रहा है आपके Partner के लिए। और देखिए मिड ऑफ मार्च तक अगेन मैं कहूँगी किसी चीज़ को एंड करना चाह रहे हैं, एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं, और हो सकता है कि अगेन थोड़े से इश्यूज़ हैं, थोड़े से मसले हैं इन्हीं सब चीज़ों को अपनी लाइफ में लाने के लिए, लेकिन by the end of March के लिए यहाँ पे स्टार का कार्ड मुझे कहता है कि एक होप, एक पॉजिटिविटी आ सकती है। और देखिए अगेन ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि इस Relationship में, इस लव लाइफ में एक होप, एक पॉजिटिविटी आ रही है या इससे रिलेटेड एक होप आ रही है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है देखिए जो भी आप अपनी लाइफ के लिए चाहते हैं, पर्सनली अपने लिए चाहते हैं, उससे रिलेटेड एक होप आ रही है, एक पॉजिटिविटी आ रही है। और देखिए लिटरली अगर हम देखें तो हो सकता है मार्च स्टार्टिंग में एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड आपका है कुछ चीज़ों को लेकर, लेकिन by the end of March ये negative frame of mind positive होता हुआ मुझे दिख रहा है। तो देखिए अगेन मैं कहूँगी एंड ऑफ मार्च तक एनर्जीज काफ़ी अच्छी और काफ़ी ब्यूटीफुल आपके लिए होती हुई दिख रही हैं। Relationship में क्या हो रहा है, आपके Partner क्या कर रहे हैं, वो बिल्कुल ही अलग रह सकता है और अभी हम देखेंगे। तो ये आपकी एनर्जीज थी Sagittarius, और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी मार्च मंथ में। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है क्वीन ऑफ सोल्स, और कहीं क्वीन ऑफ सोल्स का कार्ड लॉजिकल थिंकिंग की बात करता है, माइंड से चलने की बात करता है, और कुछ ऐसी ही एनर्जीज आपके Partner के लिए भी मार्च मंथ में या स्टार्टिंग ऑफ मार्च के लिए दिख रही हैं, जहाँ पे अगेन मैं कहूँगी कि चीज़ों को लेके थोड़े से जजमेंटल हो सकते हैं। हो सकता है बहुत ही उनकी कम्युनिकेशन में एक सरकाज्म है, कहीं बहुत ब्लंटली आपसे बात कर रहे हैं, जो कि किसी लेवल पे हो सकता है आपको हर्ट भी कर रही हो।
और कहीं अगेन मैं कहूँगी कि राइट एंड रॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को ज़्यादा देख रहे हैं। और देखिए मिड ऑफ मार्च के लिए यहाँ पे हर्मिट का कार्ड मुझे कहता है कि एक अकेलापन या तो वो चाह सकते हैं या फिर वो महसूस कर सकते हैं। और ज़्यादा मुझे दिख रहा है Sagittarius कि वो एक अकेलापन चाह रहे हैं, एक स्पेस चाह रहे हैं। देखिए यहाँ पे standards and boundaries and interference के भी कार्ड्स हैं। तो देखिए किसी भी तरीके का इंटरफेरेंस आपकी तरफ से वो नहीं चाह रहे हैं। अगेन बहुत ही क्लियरली ये तीनों चीज़ें कंफर्म कर रहे हैं कि वो स्पेस चाह रहे हैं अपने लिए, वो अकेले रहना चाह रहे हैं, वो एक बाउंड्रीज इस Relationship में बनाते हुए आगे बढ़ रहे हैं और कहीं देखिए एक स्टैंडर्ड्स भी मेंटेन कर रहे हैं। इन नटशेल ज़्यादा इनिशिएटिव्स लेते हुए नहीं दिख रहे हैं, एक्शन लेते हुए नहीं दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड वही चीज़ बोलता है, आ रहे हैं जा रहे हैं, ना तो कम्प्लीटली आते हैं ना कम्प्लीटली जाते हैं। और मिड ऑफ मार्च तक देखिए थोड़े से गायब ही मुझे दिख रहे हैं, थोड़ा थोड़ा आए तो बात अलग है, लेकिन अगेन मैं कहूँगी मिड ऑफ मार्च तक गायब दिख रहे हैं, एंड ऑफ मार्च में थोड़ा थोड़ा इस Relationship में आ सकते हैं। और हो सकता है Sagittarius आप लोगों के लिए स्टार कार्ड इसी चीज़ को लेके एक होप की बात करता है। तो इन नटशेल देखिए बहुत ग्रेट एनर्जीज आपके Partner की मार्च मंथ में नहीं दिख रही हैं। यहाँ पे कैसानोवा का भी कार्ड है और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली मुझे बोल रहा है कि आपके अलावा और लोगों से भी वो फ्लर्टिंग कर रहे हैं, वो बातचीत कर रहे हैं। और अब देखते हैं Sagittarius की मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मार्च स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है टू ऑफ वॉन्ड्स। और टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं प्लानिंग की बात करता है, कहीं डिस्कशंस की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है, कॉन्फिडेंस की बात करता है। और कुछ ऐसी ही एनर्जीज आपके Relationship में भी दिख रही हैं जहाँ पे अगेन आप दोनों किसी चीज़ की प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं, इस Relationship में आगे बढ़ना चाह रहे हैं और किसी लेवल पे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट भी फील कर रहे हैं। लेकिन डीपर लेवल के लिए यहाँ पे ऑन द मेंड का कार्ड मुझे कह रहा है कि कुछ चीज़ें आप दोनों को या आप दोनों में से किसी एक को काफ़ी हर्ट कर रही हैं और उसकी हीलिंग करने पे भी फोकस रह सकता है। और मिड ऑफ मार्च के लिए यहाँ पे king of pentacles and party of one के कार्ड्स हैं। किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड मुझे कहता है कि बहुत एक प्रैक्टिकल, बहुत एक रियलिस्टिक तरीके से आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चीज़ों को डील कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा हो सकता है किसी चीज़ को लेके फिक्सेटेड भी आप दोनों में से कोई एक हो रहा है। बहुत एक रूटीन वर्क चाह रहे हैं, आउट ऑफ द वे जाके कुछ नहीं कर रहे हैं और देखिए इसकी वजह से या अदरवाइज़ अगर आप आपके Partner के भी कार्ड्स देखें तो उनके लिए मिड ऑफ मार्च में हर्मिट का कार्ड था और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा था वो एक तरीके का डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं। और देखिए ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है, कुछ के लिए फिजिकल लेवल पे हो सकता है आपके Partner एक डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं, कुछ के लिए मेंटल इमोशनल लेवल पे हो सकता है। तो जो भी हो, शायद इसीलिए Sagittarius यहाँ पे पार्टी ऑफ वन का कार्ड आपके लिए कहता है कि आप अकेले ही चीज़ों को एंजॉय कर रहे हैं। और कुछ Sagittarius को लिटरली ऐसा लग सकता है कि भाई अगर आपके Partner पूरी तरीके से नहीं आना चाहते हैं इस Relationship में या आपके साथ पूरी तरीके से नहीं चीज़ों में इन्वॉल्व होना चाहते हैं, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, तो आप सेल्फ सफिशिएंट हैं, आप खुद के साथ ही इंजॉय कर सकते हैं। और देखिए Sagittarius, ये बहुत ही अच्छी बात होती है क्योंकि अगर हम ही अपनी कंपनी नहीं इंजॉय कर पाएंगे, अगर हम खुद को ही लव या रिस्पेक्ट नहीं कर पाएंगे, तो दुनिया में कोई भी हमारी कंपनी नहीं इंजॉय कर पाएगा, कोई भी हमें लव और रिस्पेक्ट नहीं दे पाएगा। तो देखिए ये बहुत अच्छी चीज़ है कि आप खुद के साथ इंजॉय कर रहे हैं। लेकिन देखिए एंड ऑफ मार्च के लिए यहाँ पे queen of cups and lust bound के भी कार्ड्स हैं और ये दोनों कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज़ की बात करते हैं। एक you know hard core emotions की बात करता है और दूसरा physical connect, physical intimacy, physical presence की बात करता है। तो देखिए हो सकता है या तो आप बहुत इमोशनल हो रहे हैं और उस वजह से कहीं एक फिज़िकल इंटीमेसी या फिज़िकल प्रेजेंस आप अपने Partner की चाह रहे हैं और ये आपके Partner की भी एनर्जीज हो सकती हैं, या फिर हो सकता है कि आप दोनों में से कोई एक फिज़िकल इंटीमेसी चाह रहे हैं, फिज़िकल कनेक्ट, फिज़िकल प्रेजेंस चाह रहे हैं और उसकी वजह से ही आप बहुत इमोशनल हो रहे हैं, बहुत सेंटिमेंटल हो रहे हैं। तो ये थी Sagittarius आप लोगों के लिए मार्च 2021 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, आपको गाइडेंस मिली है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।